Hello friends, तो देखिए आज का मेरा लुक कैसा लग रहा है। तो आज है मेरी शादी। अरे नहीं नहीं नहीं, शादी नहीं, शादी तो पाँच साल पहले हो चुकी है। आज तो वो क्या कहते हैं, शादी की सालगिरह है और उसी खुशी में हम बनाएंगे शादी वाली थाली। शादी में तो हम बहुत कुछ बनाते हैं, लेकिन सब तो हम नहीं बना पाएंगे, लेकिन उसमें से कुछ कुछ जो हमें फेवरेट होता है, हमें अच्छा लगता है, वही आज हम थाली में बनाकर तैयार करेंगे। तो आज मेरी शादी को पाँच साल कंप्लीट हो चुका है और आज है मेरी anniversary. anniversary पे आपकी तरफ से एक छोटा सा gift तो बनता है।
gift में मुझे चाहिए एक प्यारा सा कमेंट, एक लाइक। जैसी मैंने ड्रेस पहन रखी है ना, वैसा रेड कलर का बटन है, उसे दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
तो ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है, इसमें आपका प्यार, सपोर्ट, आशीर्वाद सब मिल जाएगा मुझे। तो चलिए recipe बनाना शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले एक कढ़ाई के अंदर तीन चम्मच ऑयल ले लिया है। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए, आधा चम्मच जीरा, चुटकी भर हींग और थोड़ा सा साबुत गरम मसाला डाल देंगे। उसके बाद सारी चीज़ों को अच्छे से चटकने देते हैं। या मैंने बड़े साइज़ के चार प्याज लिए हैं, प्याज को एकदम बारीक चॉप कर लिया है। प्याज मैंने थोड़े से ज़्यादा लिए क्योंकि मैं ग्रेवी थोड़ी सी ज़्यादा बना रही हूँ। अभी प्याज को हमें तेल के अंदर अच्छे से भूनना है जब तक इसका कच्चापन नहीं निकल जाता और इसका कलर है जो अच्छे से चेंज नहीं हो जाता। प्याज को जितना अच्छे से भुनेंगे ना, सब्जी का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। तो देखिए प्याज को हमने पकाया है और थोड़े से रह गए हैं। या मैंने चार टमाटर, एक इंच अदरक का टुकड़ा, आठ दस लहसुन की कलियाँ और थोड़े से दो तीन काजू लिए हैं। ये सब चीज़ें डाल के इसका अच्छे से पेस्ट बना लिया है और ये भी डाल देते हैं इसके अंदर और अच्छे से मिला लेते हैं। ग्रेवी को बहुत ही अच्छे से पकाना है, तभी हमारी सब्जी का जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आएगा। मेन काम इसका यही रहता है। इसमें डालेंगे दो चम्मच फुल भर के लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच हल्दी का पाउडर, एक से डेढ़ चम्मच धनिए का पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला के ढक के एकदम मीडियम आंच पे ग्रेवी को अच्छे से पकने देंगे। और जब तक हम फ्रूट क्रीम बनाकर तैयार कर लेते हैं तो फ्रूट क्रीम बनाने के लिए अपने मनपसंद कोई भी फ्रूट आप ले सकते हैं। मैंने अंगूर, बनाना, संतरा, अनार और एप्पल ली है। और यहाँ मैंने थोड़े से दूध में केसर को भिगो के रख दिया है और यहाँ थोड़े से ड्राई फ्रूट लिए हैं, काजू, किशमिश और बादाम। तो ये सारी चीज़ें एक बाउल के अंदर डाल देते हैं। फ्रूट क्रीम बनाने का भी साइज़ सबका तरीका अलग-अलग होता होगा, लेकिन मैं इस तरह से बनाती हूँ जो बहुत ही अच्छी बनती है, सबको बहुत अच्छी लगती है। सारे फ्रूट मैं एक बाउल के अंदर डाल दूँगी और उसके ऊपर ये जो हमने ड्राई फ्रूट लिए हैं वो डाल देते हैं। ड्राई फ्रूट भी अपने मनपसंद ले सकते हैं और फ्रूट भी अपने मनपसंद ले सकते हैं। यहाँ मैंने चीनी को दो तीन इलायची डाल के अच्छे से पीस लिया है। तो चार से पाँच चम्मच फुल भर के हम इसमें चीनी डाल देंगे। चीनी अपने मीठे के हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। यहाँ मैंने ढाई सौ ग्राम अमूल की फ्रेश क्रीम ली है और इसको हल्का सा फेंट लिया है, बहुत ज़्यादा नहीं फेंटना है। बहुत ज़्यादा फेंटने से इसमें से मक्खन निकल आता है, तो इसलिए हमें बहुत ज़्यादा नहीं फेंटना है। और ये क्रीम डाल देंगे हम इसके ऊपर।
थोड़ी सी क्रीम मैंने बिल्कुल थोड़ी सी क्रीम इसमें से बचा के रख ली है, वो आगे बताएंगे आपको वीडियो में। तो अच्छे से इसको टैप कर लेते हैं और उसके बाद ये जो केसर वाला दूध है ना, इसके ऊपर डाल देंगे। इससे इसका टेस्ट इतना गजब का आएगा ना, ये ज़रूर डालें आप। इसको हम इसी तरह घंटे भर के लिए फ्रिज में रख देते हैं और जब तक हमारी ग्रेवी भी काफ़ी अच्छे से पक चुकी है, इसको चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए ग्रेवी काफ़ी अच्छे से पक चुकी है और जो हमने थोड़ी सी क्रीम बचा के रखी है ना, उसी में मैंने थोड़ी सी दूध की जो मलाई होती है ना, वो डाल के अच्छे से फेंट लिया है और वो हमने इस सब्ज़ी में डाल दिया है। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा सब्ज़ी का। भी सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेते हैं और वापस से इसको ढक के अच्छे से पकने देते हैं। इसके बाद एक कढ़ाई में हमने एक चम्मच ऑयल लिया है, आधा चम्मच जीरा डाला है और चुटकी भर हींग डाल दी है। छः सात लहसुन की कलियों को काट के डाला है। एक आलू और थोड़ी सी फूल गोभी ली है, ये डाल देंगे हम। फूल गोभी को मैंने 10 मिनट के लिए गर्म पानी में भिगो के छोड़ दिया था। इससे इसकी जो गंदगी होती है ना, वो भी निकल जाती है और ये अच्छे से साफ़ हो जाती है। तो इन दोनों चीज़ों को हम तेल के अंदर थोड़ा सा भून लेंगे। यहाँ हमने आधी कटोरी मटर लिए हैं, वो भी डाल देते हैं और इनको भी सारी चीज़ों के साथ मिला लेते हैं। इसमें हम आधा चम्मच नमक डालेंगे, वन फोर्थ चम्मच हल्दी का पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच धनिए का पाउडर। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। अभी आपको लग रही होगी ना कि ये इतने कम मसाले वाली सब्ज़ी ऐसी कौन खाएगा, लेकिन आगे आगे देखते जाइए हमारी सब्ज़ी कितनी गजब की बनने वाली है। इसमें हमने दो चम्मच पानी डाल दिया है। तो देखिए सब्जी को हमने अच्छे से पका लिया है। ये गोभी मटर सारे अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और पानी भी इसने सोख लिया है। इधर ये हमारी ग्रेवी अच्छे से पक चुकी है, इसने पूरी तरह से ऑयल छोड़ दिया है। तो इस ग्रेवी में से हम दो से तीन चम्मच जो ग्रेवी होगी ना, वो इस सब्जी के अंदर डालेंगे। है ना गजब की ट्रिक, एक ही ग्रेवी में हमारी दो सब्जियां बनकर तैयार होगी और वो भी इतनी गजब की बनेगी और झटपट से हमारा काम हो जाएगा। तो आप भी इस तरह से ज़रूर ट्राई करें रेसिपी। तो ये देखिए एकदम रंगत सी आ गई हमारी आलू गोभी मटर की सब्जी में। और इस ग्रेवी के अंदर हम डाल देंगे पनीर। यहाँ मैंने डेढ़ सौ ग्राम पनीर को काट लिया है और वो डाल देंगे। तो लीजिए हमारी चटपटी सी मज़ेदार दो रेसिपी बनकर तैयार है एक ही मेहनत में और दोनों ही बहुत ही मज़ेदार बनी है। इसको अच्छे से मिला लेते हैं और ये हमारी मसाला पनीर बनकर तैयार है। और इधर हमारी आलू गोभी मटर की एकदम मज़ेदार सब्जी बनकर तैयार है। ऊपर से बारीक कटे हुए हरे धनिए डाल देते हैं, पनीर में भी डाल देते हैं। ऊपर से यदि आपको पसंद है तो थोड़ा सा गरम मसाला, जो पिसा हुआ गरम मसाला होता है ना, वो डाल सकते हैं, लेकिन मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मैंने तड़के में डाल दिया था साबुत मसाला। और ये हमारी दोनों सब्जियाँ बनकर है तैयार, बहुत ही मस्त बनी है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इनकी। इधर हमने एक कढ़ाई में एक चम्मच ऑयल लिया है। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तब आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच राई, बिल्कुल थोड़ी सी हींग और थोड़े से गरम मसाले डाल देते हैं। एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इसके बाद एक आलू और थोड़ी सी फूलगोभी ली है, वो डाल देते हैं और इनको अच्छे से तेल में भून लेते हैं। अब आप बोलोगे ये क्या बना रहे हो? ये हम बना रहे हैं चटपटे नमकीन चावल और इसमें डालेंगे आधा कटोरी मटर। ये भी बनाने का सबका तरीका अलग-अलग होता है। अब आप कैसे बनाते हो वो वो मुझे कमेंट में बता देना। यहाँ मैंने आधी कटोरी चावल लिए हैं, उनको मैंने अच्छे से धो लिए हैं दो तीन पानी से और वो भी डाल देते हैं और इनको भी अच्छे से मिला लेते हैं। उसके बाद एक चम्मच फूल भर के लाल मिर्च का पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक और आधा चम्मच हल्दी का पाउडर। धनिया का पाउडर हमें इसमें नहीं डालना, इस बात का ध्यान रखें। अच्छे से सारी चीज़ों को मिला लेते हैं। हल्का सा आधे मिनट हमने इसको पका लिया है। उसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे। तो पानी जिस कटोरी से हमने चावल लिए हैं ना, उसका दो गुना हमें पानी डालना है। ये कटोरी थोड़ी सी आधी थी तब हमारे चावल थे इसमें, तो उसी हिसाब से मैंने दो कटोरी इसमें पानी डाल दिया। नाप एकदम परफेक्ट है। जब तक हमारे चावल बन रहे हैं हम पूड़ी बेल के तैयार कर लेते हैं। लगभग मैंने एक घंटे में ये सारा खाना बना के तैयार कर लिया और इतनी तैयार होके मैंने ये खाना बनाया है। ये मेरा तरीका कैसा लगा आपको मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और ये देखिए हमारी phuli phuli पूड़ियाँ बनकर है तैयार। और इस phuli phuli पूड़ियों का राज जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, इसका डिटेल में वीडियो बनाऊंगी मैं आपके लिए। देखिए एकदम कैसी फूली बन रही है पूड़ियाँ हमारी, और ये घंटों बाद ऐसी ही रहेगी, phuli phuli ही रहेगी और एकदम सॉफ्ट रहेगी, ये मेरी गारंटी है। तो देखिए हमने सारी पूड़ियाँ बना के तैयार कर ली हैं। अभी एक साथ मैं बहुत ज़्यादा नहीं बनाऊंगी, जैसे जैसे खाना खाएंगे ना सब वैसे बना के तैयार कर लूँगी। इधर हमारे पुलाव भी बनकर तैयार हो गए हैं। ये देखिए एकदम परफेक्ट पानी है इसमें। और ये हमने डाल दिए हरे धनिए। मैं टमाटर डालना पहले भूल गई थी, अब डाल देती हूँ। टमाटर तो ज़्यादा गलाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि टमाटर तो भाप में ही पक के तैयार हो जाते हैं। अभी सारी चीज़ों को मिक्स करके हम ढक देंगे, ये भाप में ही बन जाएंगे। तो यहाँ थोड़ी सी आलू की चिप्स है तो उसको भी फ्राई कर लेते हैं। तो ये हमारी लगभग सारी चीज़ें बनकर तैयार है। इधर इसको भी रखे हुए घंटा भर हो गया है और ये हमारी अच्छे से सेट हो गई है। इसको सारी चीज़ों के साथ अच्छे से मिला लेंगे। केसर ने अपना बहुत ही अच्छा कलर छोड़ दिया है, खुशबू और कलर दोनों ही। केसर डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो ये हमारी सर्विंग कर लेते हैं सब्जियों को। तो ये हमारी मसाला पनीर बहुत ही मज़ेदार लग रही है, साथ में आलू गोभी की चटपटी सी सब्जी।
और इसी के साथ सर्व कर लेते हैं हम दाल बादाम का हलवा। ये मैंने थोड़ा पहले बना के रख लिया था क्योंकि वीडियो भी लंबा हो जाता और टाइम भी बहुत ज़्यादा लग जाता। इसी के साथ ये हमारी एकदम ठंडी ठंडी मस्त वाली फ्रूट क्रीम ऊपर से थोड़ा सा डेकोरेट कर देते हैं। और ये है हमारी केर सांगरी कुमटी की सब्ज़ी। ये मैंने एक दो दिन पहले ही बना ली थी और अक्सर बनाती रहती हूँ मैं। ये हमारे राजस्थान में शादियों में ज़रूर बनती है। और साथ में ये हमारे पुलाव और गर्मा गर्म पूड़ी एकदम फूली फूली साथ में रख देते हैं। सलाद अपने मनपसंद, जो भी आपको सलाद में पसंद है वो रख लेते हैं थाली में। और ये हमारी पापड़ी। तो ये हमारी एकदम परफेक्ट थाली बनकर तैयार है। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो में कोई कमी हो वो भी बता देना। तो फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, जब तक के लिए बाय बाय।